Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. आज हम लोग हिन्दी व्याकरण के अंतर्गत करेंगे पर्यायवाची शब्द की प्रैक्टिस। तो मैंने पर्यायवाची शब्द, विलोम शब्द जो हैं वो आप लोगों को पढ़ा दिए हैं हिन्दी व्याकरण RBSE की। यदि आपने नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाकर देखिएगा, rajasthan माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की बुक से ही पर्यायवाची और विलोम शब्द दोनों पढ़ाए जा चुके हैं। तो चलिए आज हम प्रैक्टिस करेंगे, देखेंगे आप लोगों ने कितने याद किए हैं या आप लोगों ने कहीं से भी याद किए हैं पर्यायवाची शब्द, तो यहाँ आप कितनों के आंसर सही दे पाते हैं। चलिए क्वेश्चन वन देखिए, निम्नलिखित में से कौन से शब्द युग में पानी का पर्यायवाची नहीं है? तोय, उदक, बी है जीवन सलिल, सी है अम्ब अभ्र और डी है अम्ब और आभ। तो यहाँ पर पानी का पर्यायवाची शब्द जो है यदि आपको याद है तो आपको आंसर सही लगाना है, कौन सा आपका सही है। तो देखिए यहाँ पर जो आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, आंसर रहेगा ऑप्शन सी, तोय, उदक, जीवन, सलिल, अम्बु, आब, ये सभी पानी के पर्यायवाची शब्द हैं, लेकिन अम्ब और अभ्र जो है वह नहीं है। तो इस चीज को आप याद कर लीजिएगा कि पानी के ये सभी पर्यायवाची शब्द हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन टू, नीचे लिखे शब्दों में अग्नि का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? अनिल, तड़ित, अनल और लपट। तो फटाफट से सोचिए कि अग्नि का पर्यायवाची शब्द इसमें से कौन सा है। तो इसी तरीके के प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाएँगे कि कौन सा पर्यायवाची शब्द है और कौन सा नहीं है, ठीक है, इसी तरीके के प्रश्न बनते हैं। तो यहाँ पर अग्नि का जो पर्यायवाची शब्द जो है वह कौन सा है? अनिल, तड़ित, अनल और लपट। तो यहाँ पर देखिए आप लोगों ने सोच लिया होगा, आंसर यहाँ पर रहेगा अनल, ठीक है। याद रखिएगा कि अग्नि का पर्यायवाची शब्द अनल है, जबकि अनिल जो है वह किसका है? पवन का है, वायु का है, ठीक है। और तड़ित और लपट जो है यह अग्नि के पर्यायवाची शब्द नहीं है। कौन सा शब्द आकाश का पर्यायवाची नहीं है? नभ, अंबर, अंतरिक्ष और अचल। तो इनमें से कौन सा आकाश का पर्यायवाची नहीं है? तो यदि आपको आकाश के याद है तो यहाँ बिल्कुल अच्छे से ही आप देख लोगे। तो कौन सा सही आंसर आपका होगा?
चलिए तो अब मैं आपको बताती हूँ कि देखिए, नभ जो है वह आकाश का पर्यायवाची है, अंबर भी है और अंतरिक्ष भी है, लेकिन अचल जो है वह आकाश का पर्यायवाची नहीं है। तो फिर ये किसका है? यह पर्वत का है। चल यानी कि चलना और अचल यानी जो ना चल सके, ठीक है। तो अचल जो है वो किसका है? पर्वत का। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन फोर, प्रतिहार का पर्यायवाची है सैनिक, सेवक, द्वारपाल और नौकर। तो इन चारों में से प्रतिहार का पर्यायवाची कौन सा है? तो प्रतिहार का जो पर्यायवाची शब्द है वह कौन सा होगा? सैनिक होगा, सेवक होगा, द्वारपाल होगा या नौकर होगा? तो यहाँ पर सही उत्तर जो होगा वो होगा द्वारपाल, ठीक है। बहुत अच्छे से देखिए, प्रतिहार का पर्यायवाची द्वारपाल होगा। क्वेश्चन फाइव है, किस समूह में सभी पर्यायवाची नहीं है? तो यहाँ पर दिए हुए हैं अक्षी, चक्षु, द्रग, लोचन, लक्ष्य, ध्येय, प्रयोजन, हेतु, इंदीवर, उत्पल, पुंडरीक, राजीव, रश्मि, अंशु, मयूख और चैन। तो इनमें कौन सा समूह जो है जिसमें सभी पर्यायवाची नहीं है, ये आपको देखने हैं। तो देखिए विलोम शब्द और पर्यायवाची शब्द जिनको हम इग्नोर कर देते हैं, और ये ऐसे मार्क्स होते हैं जो बहुत ही आसानी से लिए जा सकते हैं, क्योंकि यदि एक के आप अच्छे से याद कर लेते हो तो चाहे नहीं पूछा हो चाहे उसका पर्यायवाची शब्द पूछा हो, तब भी आंसर जो आप सही कर पाओगे। तो यहाँ पर सभी पर्यायवाची शब्द जो है अक्षी, चक्षु, द्रग, लोचन, ये तो आंख के हैं, नेत्र के हैं। लक्ष्य, ध्येय, प्रयोजन, हेतु, ये तो उद्देश्य यानी लक्ष्य के हैं। इंदीवर, उत्पल, पुंडरीक और राजीव, ये आपको पता है कमल के हैं। इसके अलावा रश्मि, अंशु, मयूख और चैन, तो यहाँ पर देखिए ये किरण के हैं, लेकिन चैन जो है ये यहाँ पर डी ऑप्शन को गलत कर रहा है, तो इसीलिए आंसर जो है होगा डी। इनमें से ब्रह्मा का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? चक्रपाणि, विरंची, गंगाधर और त्रिलोचन। तो समास में जब हम देखते हैं बहुव्रीहि समास, तो वहां पर ये चारों ही आपको नाम जो है वो पता होने चाहिए, जिससे कि हम समास में भी सही कर सकते हैं। तो इसीलिए पर्यायवाची शब्द जो है वह आपको आने चाहिए। यहाँ तक कि हिन्दी व्याकरण का हर टॉपिक जो है वह दूसरे टॉपिक से लिंक होता है उसका। तो एक टॉपिक यदि आपको संज्ञा आता है तो आप सर्वनाम आता है तो आगे जाके आप विशेषण जो है वह बहुत आसानी से पता कर सकते हो। पर्यायवाची शब्द आते हैं तो आपको समास में बहुत अच्छे से आसानी हो जाती है।
तो यहाँ पर ब्रह्मा का पर्यायवाची शब्द जो है वो कौन सा है? तो देखिए चक्र पाणी, पाणी यानी हाथ और चक्र यानी जिनके हाथों में चक्र है, तो वो कौन है? वो तो विष्णु भगवान है। गंगाधर जिनके, जिन्होंने धारण कर रखा है गंगा को, तो वह शिव है। त्रिलोचन जिनके तीन लोचन है, वो का, वो भी शिव हैं। तो यहाँ पर बी ऑप्शन जो रह जाता है कि ब्रह्मा के पर्यायवाची हैं विरंची। इनमें से कौन सा शब्द अग्नि का पर्यायवाची नहीं है? पावक, वैश्वानर, कृशानु, कृशानु और अनिल। कौन सा शब्द अग्नि का पर्यायवाची शब्द नहीं है? तो हमने क्वेश्चन वन में ही इस चीज को देख लिया था, तो यहाँ पर आंसर जो है वो आप फटाफट से लगा पाओगे कि अग्नि का पर्यायवाची जो है वो पावक भी होता है, वैश्वानर भी होता है और कृशानु भी होता है। लेकिन अनिल जो है वो हमने क्या देखा था, पवन का होता है पर्यायवाची शब्द, यहाँ होता अनल, तो यह भी अग्नि का पर्यायवाची शब्द हो जाता। इनमें से कौन सा शब्द पत्थर का पर्यायवाची नहीं है? भूधर, पाषाण, ग्रावा या अश्म। तो इनमें से कौन सा शब्द जो है वह पत्थर का पर्यायवाची नहीं है? तो देखने में तो चारों ही लगते हैं समान कि पत्थर के ही होंगे, फिर भी इनमें से एक जो है वह पत्थर का पर्यायवाची नहीं है। तो यहाँ पर देखिए अश्म जो है वह पत्थर को कहते हैं, ग्रावा भी कहते हैं, और पाषाण जो है वह क्या है? पत्थर का तत्सम रूप, ठीक है। तो ये भूधर जो है यह पर्यायवाची शब्द जो है वह पत्थर का नहीं है, तो फिर ये किसका है? यह पहाड़ का पर्यायवाची शब्द है। तो पत्थर और पहाड़ में भी अंतर है। कौन सा शब्द नदी का पर्यायवाची नहीं है? सरिता, तरंगिणी, तरणी और निर्झरणी नदी का पर्यायवाची नहीं है। तो सोचिए इनमें से आपका सही उत्तर जो है वो क्या रहने वाला है? नदी का पर्यायवाची शब्द जो है वो कौन सा नहीं है? चलिए तो मैं ही इसका आपको बता देती हूँ सही आंसर कि जो तरणी है, तरणी यह नदी का पर्यायवाची शब्द नहीं है। इसके अलावा नदी के पर्यायवाची शब्द याद कर लीजिए, सरिता, तरंगिणी और निर्झरणी। नेक्स्ट देखिए टेन है, इनमें से किस विकल्प में दिए गए शब्द परस्पर पर्यायवाची हैं? मार्तंड भास्कर, बी है चंद्रमा चपला, सी है अग्नि अनिल और डी है व्योम कौमुदी।
तो ऐसा ऑप्शन जिसमें दोनों ही शब्द जो हैं वह एक दूसरे के पर्यायवाची हैं, तो यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो क्या होगा? बिल्कुल आंसर जो है दिखाई दे रहा है मार्तंड और भास्कर, जो किसके हैं? सूर्य के पर्यायवाची शब्द हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 11, इनमें से किस विकल्प में दिए गए शब्द पर्यायवाची नहीं है? जननी, प्रसु, अंबा, मेढक, दादुर, मंडूक, जिह्वा, रसना, अक्षी और हस्त, कर और पाणी। तो सोचिए इसमें से आपका जो सही आंसर है वो क्या रहने वाला है। तो चलिए आप लोगों ने सोच लिया होगा इसमें सही आंसर। तो यहाँ पर देखिए आंसर जो है वह सी जो है, शब्द जो है यहाँ दिए गए हैं सभी परस्पर पर्यायवाची नहीं है। जननी, प्रसु, अंबा, तो ये सभी तीनों ही पर्यायवाची शब्द हैं एक दूसरे के। मेंढक के दादुर मंडूक है, हस्त, कर, पाणी हाथ के हैं, लेकिन जिह्वा और रसना तो है जीभ का, अक्षी जो है वह किसका है? आंख का पर्यायवाची है, इसीलिए सी ऑप्शन सही है। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द रात का पर्यायवाची नहीं है? निशा, विभावरी, यामिनी और तिमिर। तो यहाँ पर रात का पर्यायवाची नहीं है, कौन सा नहीं है? फटाफट से सोचिए। तो आप लोगों ने याद किया होगा रात के पर्यायवाची। तो यहाँ पर रात का पर्यायवाची शब्द जो है वह निशा भी है, विभावरी है, यामिनी भी है, लेकिन तिमिर जो है वह रात का पर्यायवाची नहीं है। तो तिमिर किसका पर्यायवाची शब्द है? अंधकार का पर्यायवाची है ये तिमिर। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन थर्टीन, किस विकल्प के सभी शब्द परस्पर पर्यायवाची हैं? अग्नि, वहनी, अनिल, पाषाण, अश्म, उत्पल, व्योम, नभ, अंबर, पयोधर, उरोज और सरोज। तो ऐसा कौन सा विकल्प है जिसमें सभी पर्यायवाची सही हैं, सही हैं और वो एक दूसरे के हैं? तो यहाँ पर देखिए थोड़ा-थोड़ा अंतर होता है। तो देखिए यहाँ पर जो आंसर रहेगा व्योम, नभ, अंबर, तो ये सभी किसके पर्यायवाची शब्द हैं? आकाश के पर्यायवाची शब्द हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 14, कौन सा शब्द केश का पर्यायवाची नहीं है? केश यानी बाल का।
कुंतल, कच, शिरोरूह और सरोरूह। तो यहाँ पर कौन सा केश का पर्यायवाची नहीं है? तो देखिए, केश के जो पर्यायवाची हैं, कुंतल, कच, शिरोरूह, लेकिन ये जो सरोरूह है, यह केश का पर्यायवाची नहीं है। नेक्स्ट देखिए, इनमें से कौन सा शब्द धनुष का पर्यायवाची नहीं है? विशिख, कोदंड, चाप और सरासन। तो यदि आप लोगों ने पर्यायवाची शब्द जो हैं वो अभी तक याद नहीं किए हैं, ध्यान नहीं दिए हैं, तो उनको याद करिएगा, क्योंकि ऐसे ही एक या दो क्वेश्चन जो हैं वो पर्यायवाची से आपके एग्जाम में पूछे ही जाएँगे। तो यहाँ पर धनुष का पर्यायवाची शब्द जो है कोदंड है, चाप है, सरासन है, लेकिन विशिख नहीं है। तो चलिए, इन पंद्रह में से आपने कितनों का सही आंसर दिया है आपको बताना है बिल्कुल ईमानदारी के साथ कि हाँ, पर्यायवाची का टॉपिक जो है वो मेरा क्लियर है, या यहाँ पर अगर नहीं सही होते हैं तो आपको दोबारा से वो पढ़ने हैं। तो टेस्ट करने से ये पता लगता है कि हमारी किस टॉपिक में कमजोरी है या हमारा कौन सा टॉपिक एकदम अच्छे से क्लियर है। चलिए मिलते हैं इसी तरीके से नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you.